नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Hemant Kumar Thakur, vice president of HMA Balaghat. दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि भाई जो mpmsu मतलब medical साइंस University जबलपुर है, उन्होंने अपने टाइम टेबल घोषित कर दिए हैं। और उसके बाद जैसे bams का जो टाइम टेबल आया था 14 तारीख से जिनका एग्जाम है, उसके बाद उन्होंने bds का भी टाइम टेबल घोषित कर दिया है। उनके भी जो रिमेनिंग जो एग्जाम थे, जो बचे हुए पेपर थे, वह भी 13 तारीख से लेने का फैसला ले लिया गया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो स्टूडेंट है परेशान हो रहे हैं कि अब क्या करें भाई, क्योंकि general promotion का एक लॉलीपॉप मिल गया था हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा, लेकिन उसके ऊपर कोई निर्णय या कोई किसी प्रकार का कोई फैसला बिना किसी कारण बताए मेडिकल स्टूडेंट के एग्जाम लिए जाने शुरू हो चुके हैं, ठीक है ना। तो बस अब स्टूडेंट क्या करे, वो क्या करे मैं आपको लास्ट में बताऊंगा करना क्या है। सबसे पहले मैं बात करूंगा हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी से। मामा जी, आप मुझे ये बताइए, एग्ज़ाम ले रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा निर्णय है आपका, एग्ज़ाम जल्दी हो रहे हैं स्टूडेंट के, लेकिन मेरे कुछ सवाल हैं आपसे, बस 2-3 सवाल हैं बस। इसका मुझे किसी भी मतलब इनडायरेक्ट डायरेक्ट तो आंसर देने से रहे, इनडायरेक्टली मुझे अप्रत्यक्ष रूप से आंसर बस मिल जाना चाहिए, हमारे बच्चों को आंसर मिल जाना चाहिए कि अभी 31 जुलाई तक पूरे ट्रेनें बंद हैं, सब चीज़ें बंद हैं, कॉलेजेस बंद करने का भी निर्णय लिया था, लेकिन स्टेट लेवल पे आप अपने तरीके से फैसला लेकर इसे चालू करवा सकते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम ले रहे हैं तो चालू तो होंगे ही। बस मेरे कुछ सवाल हैं, जो स्टूडेंट अभी घर में रुके हुए हैं वह एग्ज़ाम देने जाएंगे कैसे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कंटेनमेंट जोन है इंदौर और भोपाल है, और वहीं पर सबसे ज़्यादा कॉलेज हैं, तो वह स्टूडेंट जाएंगे कैसे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, यदि चले भी गए तो वो रहेंगे कहाँ भाई? उनके जो मकान मालिक हैं वो तो यही बोलेंगे ना, भैया तुम कहाँ से आए हो, रेड जोन से आए हो, ग्रीन जोन से आए हो, तो हमारे यहाँ तो रुक नहीं सकते, इस टाइप की भी बातें आने वाली हैं, तो वो रुकेंगे कहाँ? हॉस्टलों को तो आपने कंटेनमेंट जोन बना के रखा है, वहाँ पे लोगों को क्वारंटाइन कर रहे हैं वहाँ पर, तो भाई जो बच्चे को जो हॉस्टल है वहाँ पर तो बच्चे रहने से रहे, क्योंकि वो तो कंटेनमेंट जोन बना के रखा है आपने, ठीक है। चलो भाई आपने उनकी रहने की भी व्यवस्था कर दी है, तो भाई बच्चा एग्जाम में लिखेगा क्या? मामा जी 3 महीनों से, लंबे लॉकडाउन के 3 महीनों से जो स्टूडेंट है अपने जो स्टडी मटेरियल है वह अपने रूम पर छोड़ के, अपने हॉस्टल पे छोड़ के वह जैसे तैसे घर जा चुके थे। उसके बाद अचानक से यह एग्ज़ाम का शेड्यूल आपने रेडी करवा दिया। तो बस इन मेरे कुछ, उसके बाद भी ऐसे बहुत सारे सवाल हैं मामा जी जो इस छोटे से वीडियो में मैं आपसे नहीं कर पाऊँगा। तो बस मेरी आपसे एक विनती है आप जो भी फैसला लें छात्र हित को देखते हुए लें। और जो अभी जो एग्ज़ाम जो 14 तारीख और जो 13 तारीख से जो एग्ज़ाम का शेड्यूल रेडी हो चुका है, और यहाँ तक यहाँ 5-6 तारीख तक एग्ज़ाम की लास्ट डेट भी है फॉर्म भरने की, तो बस ये मतलब इसमें कितना मतलब स्टूडेंट कितना परेशान होगा। आप एग्ज़ाम लें बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक समय का ध्यान मतलब समय निर्धारित कीजिए उसका, एक सही से रिवाइज्ड समय, मेरा मानना है कि रिवाइज्ड समय से उसको मतलब निर्धारित कीजिए। और मतलब छात्र हित में मतलब जो स्टूडेंट है परेशान ना हो ऐसे निर्णय लीजिए आप, तो स्टूडेंट के हित में कुछ अच्छे काम होंगे और स्टूडेंट यहाँ पर उन्हें आसानी होगी ये सब काम करने में। तो बस मामा जी मेरी आपसे यही विनती थी कि आप जो भी फैसला लेते हैं थोड़ा सा छात्र हित को देखते हुए, छात्रों की परेशानियों को देखते हुए और उनके हित में लेने का कष्ट करें। और बस मेरा आपसे इतनी ही विनती है, यदि आप तक ये मेरी खबर पहुंच जाती तो प्लीज़ मामा जी इस पर थोड़ा सा अपना ध्यान केंद्रित करते हुए, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आगे के निर्णय लीजिएगा। तो दोस्तों अब अपने को करना क्या है, आप स्टूडेंट आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है और ना आप कुछ कर सकते हो। निर्णय तो आने लगे, मतलब जो टाइम टेबल है वो आना चालू हो गए। आज bams वालों का आया, कल bds वालों का भी आ चुका है, bhms वालों का भी आएगा, mbbs वालों का भी आएगा, और जितने भी medical student है, जनरल वनरल प्रमोशन कुछ नहीं मिल रहा भाई आपको, है ना। जितने भी medical student है सबका टाइम टेबल आने वाला है, ठीक है ना। general promotion नहीं मिल रहा है, ठीक है ना, क्योंकि टाइम ऐसा तो नहीं है bams वालों के एग्जाम हो जाएंगे और बाकी medical student के क्या कहते हैं अपना general promotion दे दिया जाएगा, तो भाई general promotion नहीं मिल रहा है। लेकिन आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को आप अपने जो ग्रुप जो होते हैं वहाँ पर सेंड कर दीजिए, ताकि जो हमारी बात है, एक स्टूडेंट की जो बात है, वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह जी चौहान जी तक पहुँच सके। इसके अलावा तुम कर भी नहीं कुछ सकते हो, ठीक है ना। बस इतना कह के जय हिंद, जय भारत।